भारत माता की भारत माता की भारत माता की मैं सबसे पहले तो इस सभागराह में उपस्तित एंडिये घटक दलों के सभी नेतागान नव निर्वाचित सभी साउसद्गान और हमारे राजसभा के भी साउसद्गान आप सबका रजय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता है मरी ने खुशी के बात है कि इतने बड़े समू को आज मुझे यहां स्वागत करने का आउसर मिला है जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं वे सभी अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जिन लाखो कारकरताओं ने दिन रात परिशम किया है दिन देखा न रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में है हर दल के कारकरता ने जो पुरशार्त किया है परिशम किया है मैं आज सम्विधान सदन के इस सेंटर होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूं साथ्यों मेरा बहुत सवभाग्य है कि इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथ्यों ने सर्वसम्मत्य से चून करके मुझे एक नया दाईत्व दिया है और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं कि व्यक्ति के जीवन में एक मैं जबाबदारी का एसास करता हूं जब 2019 में इस सदर में मैं बोल रहा था आप समने मुझे नेता के रूप में चुना था और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास आज जब आप मुझे फिर से एक बार ये दाईत्व देते हैं इसका मटलब है कि हम दोनों के बीश हम अपस में विश्वास का सेत्व इतनु मजबूत है ये अतूट रिस्था विश्वास की मजबूत धरातल पर है और ये सबसे बड़ी पूंजी होता है और इसलिए ये पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है और आप सब के प्रतिश जीतना धन्यवाद करूं उत्रा कम है साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्था करते हैं साथ उनको शूप नहीं करता होगा लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोगतंत्र की ताकत देखिए कि NDA आदेश में 22 राज्यों में लोगों ने उनको सरकार बना करके सेवा करने का मोगा थे हमारा यह एलाइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है उसका एक अर्थ में प्रतिवीम भाए है और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ी नजर करे हमारे देश में दस ऐसे राज्यों जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रूप से है निरनायक रूप से है जहां इस आबादी आदिवासीों की ज़्यादा है ऐसे दस राज्यों में से साथ राज्यों में एंडिये सेवा कर रहा है साथ्यों हम सर्वपंत संभाव के हमारे संभिधान को समर्पित है और देश में जए हमारा गोवा हो यह हमारा नौर्थ इस्ठ हो जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाई बन लेते हैं आज हम उन राज्यों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आउसर हमें मिला साथ्यों प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीति के इतिहास में और हिंदुस्तान की राजनीति में गडवंदन के इतिहास में प्री पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है जीतना की एंडिये हुआ है और ये गडवंदन का विजय है हमने बहुमत हासिल किया है और मैं कई बार कह चुका हूँ शब्दा अलग होंगे लेकिन मेरे भाव उसमें एक सातत्य है सरकार चलाने के लिए बहुमत आवशक है लोकतंत्र का वही एक सिधान्द है लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी होता है और मैं आदेश वासियों को यहां से विश्वात दिलाना चाहता हूँ कि आपने जिस प्रकार चाहमें बहुमत दे करके सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है यह हम सब का दाईत्व हैं कि हम सर्वमत का निरंतर प्यास करेंगे और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे